हालो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे स्ट्रेट फ्राय वेजिटेबल्स जिसमें हमें सारे चाइनिज वेजिटेबल्स चाहिए सबसे पहले मैंने यहां पर लिया है मश्रूम और स्वीट कॉंस इनको मैंने अच्छे से काट चोटा काट कर धो लिया है उसके बाद मैंने लिया है ब्रोकली रेड येलो ग्रीन कैप्सिकम्स बेल पेपर्स मैंने पैन में थोड़ा सब बहुत थोड़ा सा ओयल डाला है तू टू टेबल स्पून्स उसके बाद मैं इसमें सारी वेजिटेबल्स एक साथ डाल देती हूं जैसे कि पहले मैं स्वीट और मश्रूम डाल रही हूं और बाकी वेजिटेबल्स भी इसी के साथ डाल दोंगी गैस इस टाइम बहुत ही सिम्पर है अब आप देखेंगे इसमें जादा कुछ भी नहीं डलता है बहुत ही सिम्पल और इजी रेसिपी है जो कि विदिन फाइव मिनट जटपट बन जाती है बस इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्सब करना मैंने अब मैं इसमें ठोड़ा सा सॉल्ट करूंगी स्लल आप अपने टेश के अकाडिंग ली एड़ कर सकते हैं इसके इलाबा अगर आप पसंद करते हो इसमें बेबी कॉंदव सकते हो आप इसमें पनीर डाल सकते हो लास्ट में एकद आप इसमें बॉइल्ड जो हैं एक्षी डाल सकते हो चोटे-चोटे पीसों करके तो यह हल्दी और बहुत टेस्टी जो रैसीपी है वह बनेगी अब य आज अभी तेज है जैसी और फिर मैं इस पर लेड लगा के इसको टू मिनिट्स के लिए पकने देती हूं ज्यादा नहीं पकाना है बहुत गली-गली सबजी आची नहीं लगेंगी तो हमने कोशिश कर यही करनी है कि खड़ी-खड़ी सबजी रहें देखेंगे आप पानी एकदम सोख हो गया है और यह अच्छे से कुक हो गई है और यह रेडी भी हो गई है एक तरह से आप कह सकते ह खाने के लिए यह आप ज़रूर ट्राइ करिएगा यह बच्चे भी इवन लाइक करते हैं यह बहुत ही जल्दी और अगर आप डाइट कर रहे हैं तो इस वेरी गुड फॉर यू ओल्सों कि यू झाल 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 झाल